अलो वाइस वेल्कम अगेंस वागर आपको फिर्स एक नए वीडियो में आज कर रिव्यू है वो है जीतो के लेकर क्यों जीतों में अब आगया है जीतो स्ट्रॉंग और बात करेंगे इसके बारे में यहां पर ये वाला जो है अपना डीजल वाला है स्ट्रॉंग आपको माइलेज और जड़ा बेतर मिल जाता है यहां पर यह डीजल वाला इस तरगी का नया बैज यहां पर आप मिलेगा आपको डोर्स पर तो यह अपना जहां के पावर की बात की जाए तो इसना आपको 16 आप आपको डीजल इंजन जो है पावर देता आपको 600 संधिंग के आसपास आपको डीजल इंजन मिलता है तो सबसे पहले यहां पर फ्रेंट लुक की बात करें हम तो आपको रहने वाला है कुछ इस तरगी का ग्रिल यहां पर और महंदर का लोग हो इधर में आपको हैलोजन बेस मिलने वाले है इसका एडलाइट सबस्क्राइब निचे आपको जगे मिल जाती हैं यहां पर आप लगा सकते हैं अगर आप हाईवे अगरगरा पर चाता रोट रिफेलेक्टर फ्रेंट लेंग बेस इसका और यहां पर जो स्ट्रॉंग इसका जो नहान पैर इसमें एक चीज पर दूग यह अग पर शान के पर आपको रहता है इसका है तो इसका फ्रेंड का लोग है अभी साइड में हम देखें तो साइड में यहां पर इस तरीके के रहने वाले हैं और यहां पर यह जीदो की बैजिंग और यहां पर इस तरीके का ग्राफिक्स काफी अच्छा लगता है देखने में और यहां पर बात करें रूफ की तो काफी स्लोपी रहने वाली है पानी वगरा कोई भी आपका वारिश में उपर रुखने वाला निया है यहां जेकिर तक काई भी आपको फारिश का कोई भानी आपको रूखेगा नहीं तरीकार डिजाइन इसका है और यहां पर यह वाला एरिया जो खाली है नहीं अपर जोंड बnt है और अभी बात कर लेते हैं इस के वीजिकी सादे करो यहां पर आपको 12- widget केас बूलते हैं यह आपको अ आपको i.e. ह छोज़ के अ श्तर तो यह काफी strongly-willed है जो कि आपको काफी heavy load carry करने के काम में आता है यहां पर आपको कोई भी suspension और इन चीजों को देख करके आप अजनी से अपना load carry कर सकते हैं और यहां देखेंगे इसका diesel tank 10.5 liter का 10.5 liter यहां से fill करेंगे अपना mileage claim करती है महंद्रा यहां पर 32 का around आपको 28 का mileage इससे आराम से आप कर सकते हैं इधर इसका यह open deck यहां पर अब इसकी जो load capacity है आपको 850 kg की रहने वाली है थोड़ा बहुत आप और ऊपर नीची लेजा सकते हैं 1 ton के आप इसको अगर जोट पड़े तो आप इसमें लेजा सकते हैं तो यह कुछ इसका open deck रहने वाला है around 7.5 feet आप इसकी जो height है और जो लंबाई है लेंद्स की रहने वाली है लगए 5 feet की चोड़ाई की आपको इसका हो है वील वेस की बात की जाए इसकी तो पच्छिस सो असपर वील वेस यहां पर महेंद्रा इसमें दे रही है और अभी बात करें रियर में तो यहां पर देखेंगे तो red reflector आपको मिलने वाला है कुछ इस तरीके का यह हिंजिस आपको मिल जाते हैं अगर आप load केरी करते हैं इसमें आच्छे से आप यहां पर इसको बान सकते हैं और इस तरीके का manually यहां से lock unlock करने के लिए डाले को यहां पर यह और यह दो आपको भी लेगे parking sensor रिवर्स में और यहां पर नमद भी लिए light भी आपको मिल ज रहेंगे और रियर में भी आपको यह तो घ्राइब वेहिकल है अपना इस तरीके का रहने वाला है और यहां पर हम देखेंगे इसका बैटरी यहां पर कुछ इस तरह की बैटरी नीचे में आपको पूरा इंजिन पर आपको दिख रहा होगा और यहां पर इसका fuel tank और यहा है अगर आप करना चाहते हैं वह जो इसमें 20 लिटर का टैंक यहां पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है काफी अच्छी विल क्वारिटी के साथ आप इसका जो टैक है यहां पर आ गया है ज्यादा लोड कैडी करने के लिए ज्यादा किफायती आपको बनाएगा अब बात करते हैं इसके अंदर इंटियर की यहां पर तो बड़स से आपको क्लास इंडो एरिया मिल जाएंगे इस तरीके के आपको मिलेंगे नोप्स जो की काफी चोड़े हैं इसली आप खुल सकते और यहां पर यह जो चीज़े यह भी अच्छी यहां पर लगती है श्चीज़ा 10 पर जो उननना दोटाएंगे कर तो यहां पर चीज़े यहां बात कि जाया तो यह आपको रिकलाइन तो इतल मिलता है इसका 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट यहां पर फोन आप कहीं भी चार्ज का सकते हैं यहां पर यह टमी बटन आप कुछ अडिशनल कोई चीज लगवाते हैं उसके बटन यहां पर क्लेस हो जाएंगे यह फोर गेर का आपका मैनौल टांस्मिशन और एक अची लाइट यह लोगा लगी और यह ग्रेब हैंडल साथ में यह एक हैंगर भी यहां पर मिल जाता है तो अब यहां बात करते हैं इसके क्लस्टर की तो इसमें यह आपको फुली डिटर लेने वाला है यहां पर मिलता है आपको एक यह नॉब और यहां पर आम देखेंगे तो पुछ यहां चलाया है। आपको मिल जाती है। तो यह कुछ ईसके क्लस्टर है और ड्रैवरा साइड आपको एक वे मिल जाती है कीश्यों का इस जुड़ाइए nnb साथ में यह अपना टिकेट होल्डर तो यह कुछ इसका कैबिन का इंटियर है काफी प्रियम सा है कमफिडेबल है मीचे में काफी स्पेस आपको मिलेगा लैगरों बगर है यहां पर और अगर बात की जाए अगर शेडिंग की आप फैब्रिक इस तरीके चा थोड़ा सा आपक काफी कुछ ठीक सा है यहां पर कैबिन आपको एक कार जैसी फील आई इसमें कोई भी ऐसा नहीं आपको मिनी ट्रॉक चला रहे हैं पिक अप इस साइड को कुछ नहीं है अभी गलोबोक्स की बात करूं तो यह आपको जो है कैसा रहने वाला है की की यहां पर पहले की आपक अभी ड्राइब इंप्रेशन का तो कोई वह नहीं है इसका मेरे पास सबी फिलाल जो इसके जो लुक्स हैं वह सबी चीज़े हैं वह मैं आपके ट्रॉक्स कर चुका हूँ अगर आप जीतों लेने का मन मना रहे हैं तो यहां पर आपके पास एक और आप्शन आ गया एक एक पांच लाग 55,000 वेगा शुरूम बागी अगर आप लेना चाहते हैं किष्टों वगरा पे फाइनेस वगरा पे तो उसके लिए भी आप मेहन रागे किस्टों वगर पर अपना कॉल वगरा करके बैतर तरीकी से जान सकते हैं और अगर आपका कोई परसनल फाइनेसर है तो यह कुछ अपना इसका था चीदो स्ट्रॉंग का रिव्यू वीडियो चलागा तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक युदे टेक केप